अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ जी। तो आज है दिन फ्राइडे का। यहाँ पे मेरी छोटी बेटी जो है ना वो नाश्ता रेडी कर रही है, क्योंकि वो खुद रेडी हो चुकी थी और मैं अपने छोटे बेटे को रेडी कर रही थी क्योंकि वो बहुत टाइम लगाता है रेडी होने में। तो उतनी देर में उसका नाश्ता रेडी हो जाएगा और बच्चे बस स्कूल चले जाएंगे। तकरीबन आठ बजे बच्चे स्कूल चले जाते हैं। तो अच्छा जी, यहाँ पे बच्चों को स्कूल भेजने के बाद मैंने अपने हस्बैंड के लिए नाश्ता बना लिया क्योंकि आज है फ्राइडे। आज बच्चों को जल्दी छुट्टी हो जाएगी, तकरीबन बारह बजे बच्चे घर आ जाएंगे। तो इसलिए हस्बैंड भी मेरे आज जल्दी उठ गए थे, साथ ही फिर मैंने उनका भी नाश्ता रेडी कर दिया। अंडा और पराठा मैंने उनके लिए बनाया था क्योंकि वो नाश्ते में ज़्यादा पराठा ही लेते हैं, तो मैंने जल्दी से उनका रेडी कर लिया था। साथ ही मैंने चाय भी चढ़ा दी थी और दूसरी तरफ मैं अपना भी पराठा रेडी कर लूँगी क्योंकि अपना जो पराठा मैं बाज़ार वाला रेडी करूँगी वो मुझे बनाना नहीं पड़ेगा। इसलिए मैं सोचा मैं चाय बना देती हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को भी नाश्ते के बाद फ़ौरन चाय चाहिए और मैं तो नाश्ते के साथ ही चाय पीती हूँ क्योंकि मुझे ऐसे ही पसंद है। मैं नाश्ता करते करते साथ ही चाय पी लेती हूँ, मुझे ऐसे ही मज़ा आता है। तो इसलिए मैंने जल्दी से चाय चढ़ा दी। यहाँ पे ये देखें बाज़ार वाला मैंने पराठा निकाला है और उसको जल्दी से कर लूँगी हल्का सा फ्राई। तो बस ये नाश्ता हमारा रेडी हो जाएगा। और अभी मैं आपको जो रेसिपी दे रही हूँ ना snacks की, ये मैंने कल बनाई थी ब्रेड और आलू के साथ। इसको आप ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं, बहुत ही हेल्दी है और बच्चों को आप लंच बॉक्स में बना के दे सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तीन अदद लिए थे मैंने आलू, उनको उबाल के अच्छी तरह मैश कर लिए। इसमें थोड़ी सी मैं डाल दूँगी दादर मिर्चें रेड वाली, थोड़ी सी पिसी हुई रेड मिर्चें जाएंगी, थोड़ा सा साल्ट डालेंगे हम इसमें और थोड़ा सा भुना कुटा ज़ीरा जाएगा और थोड़ा सा इसमें जाएगा सूखा धनिया, थोड़ी सी जाएगी इसमें सूखी मेथी, ठीक है जी। इसके अलावा इसमें मैंने दो अदद ग्रीन वाली मिर्चें जो होती हैं ना वो डाली थी। अगर आपके बच्चे नहीं खाते तो आप स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया था और अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेंगे। और ये देखें जी हमारा जो मिक्सचर है ना ये हमारा रेडी हो चुका है। अब हम दूसरी तरफ एक ले लेंगे अंडा, उसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और साथ ही हम तवे के नीचे ना फ्लेम ऑन कर देंगे चूल्हे की। अगर आप पैन में बनाना चाहते हैं तो उसमें बना सकते हैं। और एक ब्रेड का पीस लेंगे और इस तरह हम ऊपर जो मिक्सचर रेडी किया ना आलूओं का वो हम ऊपर लगा देंगे और दूसरी साइड पे भी, दोनों साइडों पे हम लगाएंगे, ठीक है जी। और ये जो snacks हैं ना ये बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं और आलूओं की जगह पे आप चिकन का भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों साइडों पे मिक्सचर लगाने के बाद हम अंडे में इसको डिप करेंगे दोनों साइडें और हम फ्राई कर लेंगे।
और बस आपने यहाँ पे ना एक बात का ध्यान रखना है ख़ास तौर पे कि जब आपने अंडे पे इसको कोट करना है ना, बहुत ज़्यादा देर आपने स्टे नहीं देना ब्रेड को। अंडे में डिप करने के बाद आपने साथ इसको फ्राई कर लेना है, तो इंशाल्लाह आपकी बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। ये देखिए, अच्छा मैंने ना थोड़ी देर ज़्यादा स्टे दे दिया था, तो ये देखें थोड़ी सी टूटने वाली हो गई थी, लेकिन मैंने ना आलू का मिक्सचर थोड़ा सा ऊपर लगा दिया था, थोड़ा सा अंडा मैंने डाल दिया था, जिसकी वजह से बिल्कुल सेट हो गई थी। और दूसरी जो मैंने ब्रेड फ्राई की थी वो बिल्कुल ठीक फ्राई हुई थी। अच्छा जी, ये जो ब्रेड है हमारी आलमोस्ट रेडी हो चुकी है, तो अभी हम दूसरी की तैयारी करते हैं। दोनों तरफ हम मिक्सचर लगा लेते हैं और इसको डिप करके अंडे में फ्राई कर लेंगे हम। ये देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त रेडी हुई है हमारी ब्रेड। अभी हम चलते हैं इसकी फ़ाइनल लुक की तरफ। आप इसको एज़ इट इज़ भी खा सकते हैं, लेकिन मैं सेंटर से कट करूँगी, यानी दो पीस करूँगी इसके, और फिर हम इसको डेकोरेट कर लेते हैं। यहाँ पे ये देखिए मैंने कट कर ली है और इसको केचप के साथ कर देंगे डेकोरेट। आप चाहे तो मायोनीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो जी यही तक थी मेरी आज की ये वीडियो। आई होप आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियो जल्द मिल सके। अल्लाह हाफिज़।